मथुरा विधानसभा में लगभग हमको 1,20,000 वोट प्राप्त हो रहे हैं। वास्तव में ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि महिलाएं साइलेंट वोटर होती हैं कि कम से कम 25% वोट मुस्लिम महिलाओं ने भी भारतीय जनता पार्टी को दिया है। और 5 साल में मैं समझता हूँ कि शायद एक आध बार जनरेटर चलाओ तो चलाओ, बाकी जनरेटर चला नहीं। लेकिन वास्तव में जब 55,000 वोटों का डिफरेंस रहेगा, 60,000 वोटों का डिफरेंस रहेगा, तो मैं समझता हूँ कि कहीं कंडीशन में तो नहीं है। राजनीतिक रूप से अभी हमको उस गठबंधन के जो प्रत्याशी प्रीतम सिंह हैं थे, उनको अभी और बढ़ना काम करना है जनता के लिए।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनावों के लिए रविवार को पांचवें चरण के लिए मतदान हुआ है। राजनीतिक दल पूरे दमखम के साथ चुनावों में लगे हुए हैं। सभी अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। मथुरा महानगर अध्यक्ष विनोद अग्रवाल ने यूपी के चुनावों पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मथुरा में पांचों सीटें भाजपा जीतेगी। देखिए विनोद अग्रवाल ने प्रत्याशियों की जीत को लेकर क्या कुछ कहा।
उत्तर प्रदेश में आज पांचवें चरण की मतदान हो रहा है, यानी कि 5 चरण आज पूरे हो जाएंगे, 2 चरण भी बाकी रहेंगे। 10 मार्च को परिणाम आएंगे। इसे लेकर हम भी राजनीतिक दलों से, प्रत्याशियों से, राजनेताओं से अभी तक की क्या स्थिति है, किसकी पार्टी, किसकी सरकार बन सकती है, कौन प्रत्याशी जीत सकता है, ये एक अमूमन जो कैलकुलेशन हो रहा है वो हम लगातार जान रहे हैं। नेताओं से, प्रत्याशियों से अभी तक जहां वोटिंग हो गई है उसी क्रम में हम आज बात करेंगे मथुरा जिला महानगर अध्यक्ष विनोद अग्रवाल साहब से। जिस तरीके से पांचवें चरण के लिए मतदान आज हो रहा है, मथुरा पहले चरण में मतदान हो चुका है, अभी तक का क्या कैलकुलेशन है आपका 22 की सरकार को लेकर?
आपके माध्यम से सभी मथुरा वासियों को नमस्कार। मथुरा विधानसभा को लेकर कैलकुलेशन के विषय में आपने पूछा है? तो मथुरा विधानसभा, मथुरा महानगर में दो विधानसभा हैं, मथुरा महानगर, मथुरा विधानसभा और गोवर्धन विधानसभा। मैं विश्वास के साथ, पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं और प्रत्येक बूथ के आकलन के अनुसार मैं कह सकता हूं कि हम दोनों विधानसभाओं को 50,000 से ऊपर जीत रहे हैं।
मथुरा का क्या स्पेशली कैलकुलेशन है? मथुरा शहर की सीट पर हम बात करें तो आपका क्या आकलन है, कितनी वोट मिल सकती है और आपकी टक्कर में कौन हो सकता है?
मथुरा विधानसभा में लगभग हमको 1,20,000 वोट प्राप्त हो रही हैं और हमारी टक्कर में लगभग दोनों प्रत्याशी श्री प्रदीप माथुर जी और श्री SK Sharma ji, दोनों लगभग बराबर की पोजीशन में मेरे आकलन के अनुसार हैं। दोनों लगभग 60 से लेकर 65,000 के बीच में वोट पाएंगे और हमारा 1,20,000 वोट कम से कम, क्योंकि हमने इस चुनाव में जो महसूस किया बूथों पर जाकर और विभिन्न स्थानों पर कार्यक्रमों में और मीटिंगों में जाकर, तो हमने गोविंद जी महसूस किया कि महिलाएं इस बार इस चुनाव का एक पिन पॉइंट है और महिलाओं के द्वारा बहुत बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया जा रहा है। उन्होंने वर्ग और जाति को भुलाकर, पीछे छोड़कर भारतीय जनता पार्टी की नीतियों, भारतीय जनता पार्टी के सुशासन और कानून व्यवस्था को लेकर जो उनको राहत विशेष रूप से महिलाओं को मिली है, उसको लेकर उन्होंने बहुत संवेदनशीलता के साथ भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया है। यही वजह रही कि जो आकलन लोग कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी की टक्कर है, वास्तव में ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि महिलाएं साइलेंट वोटर होती हैं। आप भी कहीं भी जाएंगे तो सामान्यतः पुरुषों से ज़्यादा पूछेंगे। आप 10 लोगों से पूछेंगे तो उसमें मैक्सिमम 2 महिलाएं होती हैं, 8 पुरुष होते हैं। तो आपका जो आकलन होता है वो सामान्यतः पुरुषों को के उत्तर के अनुसार होता है। लेकिन जिन बूथों पर, जिन क्षेत्रों में हमारा भ्रमण हुआ है, यहाँ से लेके और मैंने पूर्वांचल तक में महसूस किया कि महिलाओं ने सभी जगह हमको बहुत ज़्यादा वोट दिया। और मैं ये विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि कम से कम 25% वोट मुस्लिम महिलाओं ने भी भारतीय जनता पार्टी को दिया है।
तो ये आकलन है आपका कि इस बार महिलाएं निर्णायक रहेंगी बीजेपी के लिए?
100% आकलन मेरा है और यह एक निर्णायक बिंदु भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। और मेरा मानना है कि
मथुरा शहर में अगर बात करें तो पिछले की तुलना में क्या वोट बढ़ेंगे या कम होंगे इस बार आपके?
नहीं, वोट घट रहा है, क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी निश्चित रूप से पिछली बार का जो पीक था 1,44,000 वोट हमारे प्रत्याशी को मिला था, शायद हम उसको रिटेन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सी चीज़ें होती है और निश्चित रूप से जब सुशासन होता है और निष्पक्ष रूप से काम होता है, मैंने विशेष रूप से आपसे इस निष्पक्ष शब्द को प्रयोग किया है, तो जो जिन लोगों की अपेक्षाएं होती है उन लोगों को कुछ कष्ट होता है, उसकी वजह से हमारा वोट घटा है। लेकिन हमारे प्रत्याशी की लोकप्रियता और उनकी निष्पक्षता, कार्य करने की शैली निश्चित रूप से वह प्रभावी रही है और उन्होंने जिस प्रकार से निष्पक्ष होकर काम किया है और बिजली के क्षेत्र में हमारे माननीय ऊर्जा मंत्री जी ने जिस प्रकार से सरकार बनने के 6 माह के अंदर जिस चीज़ को कहते थे कि हम बिजली व्यवस्था उत्तर प्रदेश की सुधर ही नहीं सकती, उस विद्युत व्यवस्था को उन्होंने इस तरीके से ढर्रे पर ला दिया कि आज आप महसूस करते होंगे कि जनरेटर आज चलते हुए कहीं दिखाई नहीं देंगे। अगर आप ये पॉश कॉलोनी है राधा ऑर्चिड जिसमें हम बैठे हुए हैं, आप पिछली सरकार में यहाँ आते तो निश्चित रूप से यहाँ जनरेटर की आवाज़ आपको सुनाई देती।
लेकिन आज मेरे यहाँ जनरेटर है और 5 साल में मैं समझता हूँ कि शायद एक आध बार जनरेटर चलाओ तो चलाओ, बाकी जनरेटर चला नहीं है।
खैर ये बात तो खैर चुनाव से पहले की थी कि इसलिए बीजेपी आई, लेकिन इस समय हम बात कैलकुलेशन की कर रहे हैं। तो इस बार माना जाए कि पिछले की तुलना में वोट घट रहा है।
जी हाँ, मैं निष्पक्ष रूप से कहूँगा, क्योंकि मैं अभी इस बाइट में राजनीतिक रूप से ये कह दूँ कि क्योंकि मेरा स्वभाव नहीं है कि मैं बढ़ा चढ़ाकर चीज़ों को पेश करूँ। मेरे बारे में सभी जानते हैं आप सहित कि मैं जो वास्तविकता होती है उसके आसपास ही जो मेरा आकलन होता है उसके आसपास।
शहर में तो बसपा और कांग्रेस का प्रत्याशी कितने कौन रहेगा आगे आपकी टक्कर में?
नहीं, दोनों लगभग 60 और 65 हज़ार के बीच में रहेंगे। अब किसी का 2-5 हज़ार ज़्यादा आ जाता है, कम आ जाता है, उससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है।
अच्छा, दोनों बराबर पर रहेंगे, टक्कर पर कोई नहीं है आपकी पर,
दोनों लगभग बराबर रहेंगे। अब आप टक्कर मान लीजिए, आप मान लीजिए 65 आते हैं, एक दूसरे के 60 आते हैं, तो 65 वाले से टक्कर मान लीजिए, हमारा एक 20 आएगा, आप कह सकते हैं कि वो टक्कर पर रहा। लेकिन अब वो टक्कर है कि नहीं मुझे नहीं मालूम, राजनीतिक भाषा में उसको टक्कर कह भी सकते हैं, लेकिन वास्तव में जब 55,000 वोटों का डिफरेंस रहेगा, 60,000 वोटों का डिफरेंस रहेगा, तो वो मैं समझता हूँ कि कहीं कंपटीशन में तो नहीं है।
बिना ऑपरेशन स्पाइन व जोड़ों के दर्द का इलाज और न्यूरोसर्जरी अब मथुरा में संभव। क्षेत्र में पहली बार बड़े शहरों की सुविधा अब city super speciality hospital and trauma centre में उपलब्ध। ICU, NICU, ventilator, accident के सभी इमरजेंसी मरीज, दिमाग एवं रीढ़ की हड्डी के सभी ऑपरेशन अब मथुरा में संभव। राम मनोहर लोहिया PGI अस्पताल के चिकित्सकों द्वारा 24 घंटे इमरजेंसी एवं प्रतिदिन OPD की व्यवस्था। Doctor Prempal Bhati, neurosurgeon, Ram Manohar Lohia PGI अस्पताल।
न्यूरोसर्जरी, दिमाग एवं रीढ़ की हड्डी एवं एक्सीडेंट के सभी गंभीर मरीजों का इलाज अब मथुरा में सिटी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में 24 घंटे उपलब्ध है।
प्लास्टिक सर्जरी की सुविधा भी उपलब्ध। सभी प्रकार की प्लास्टिक सर्जरी के विशेषज्ञ surgeon doctor Dimpy Sharma.
City super speciality hospital में अब हर तरह की प्लास्टिक सर्जरी की सुविधाएं उपलब्ध हैं, तो मथुरा वासियों को अब आगरा या दिल्ली जाने की ज़रूरत नहीं है।
Doctor Gaurav Bhardwaj, director and physician, city super speciality hospital and trauma centre एवं पेन मैनेजमेंट सेंटर, गोवर्धन चौराहा के समीप, दिल्ली highway, मथुरा।
कंपटीशन में नहीं है।
नहीं,
तो आपके हिसाब से भाजपा प्रत्याशी की जीत कितने से होनी चाहिए?
50,000 से ऊपर डेफिनेटली।
50,000 से ऊपर होनी चाहिए। अच्छा, यानी पहले 1 लाख से ज़्यादा थी, तो इस बार उस मार्जिन कम हो जाएगा।
जी जी हाँ, मार्जिन कम है,
तो कितना मार्जिन कम मान रहे हैं इस बार आप?
लगभग मैं समझता हूँ कि 25-30 हज़ार जितना भी कम हो जाए, 50,000 से ऊपर जीत रहे हैं। अब वो जीत कितनी ऊपर जाती है वो 10 तारीख को ही पता लगेगा।
अच्छा, गोवर्धन पर क्या आपका कैलकुलेशन है? गोवर्धन पर क्या स्थिति है भाजपा की?
गोवर्धन में भी हम 50,000 से ऊपर जीत रहे हैं, बिल्कुल डेफिनेटली जीत रहे हैं, क्योंकि हमें जो खुटेल पट्टी का वोट है वो भी उसमें भी बड़ी मात्रा में मिला है।
50,000 से गोवर्धन पर।
हमें पुराना जो वोट था वो रिटेन हुआ है, वो बाकायदा मिल रहा है।
तो भाजपा प्रत्याशी के टक्कर में कौन रहेगा, मुकाबले में सेकंड पोजीशन पर कौन रहेगा?
और
किससे माने, बसपा को या गठबंधन को?
वह सेकंड नंबर पे बसपा रहेगी, मेरा जो आकलन है। सेकंड नंबर पे राजकुमार रावत रहेंगे।
क्यों गठबंधन प्रत्याशी सेकंड पर क्यों नहीं है?
नहीं, गठबंधन प्रत्याशी पैसे के असल में उनकी राजनीतिक छवि इतनी मजबूत नहीं है जितनी होनी चाहिए। तो मेरा अपना आकलन ये है कि केवल पैसे के बूते पर चुनाव नहीं जीता जाता है। कभी भी इतिहास रहा है कि पैसे के बूते बल पर, सिर्फ पैसे के बल पर चुनाव नहीं जीता जाता। राजनीतिक रूप से अभी हम उस गठबंधन के जो प्रत्याशी प्रीतम सिंह हैं थे, उनको अभी और बढ़ना है, काम करना है जनता के बीच में,
यानी गोवर्धन पर आप 50,000 की जीत मान रहे हैं अपनी।
निश्चित रूप से।
छाता की हम बात करें तो क्या कैलकुलेशन है आपका?
देखिए, छाता और माट और बलदेव, इन तीनों सीटों के विषय में, क्योंकि मेरे क्षेत्र में नहीं आती है, मेरा बहुत ज़्यादा आकलन नहीं है, लेकिन लोग कहते हैं कि टक्कर में है, टक्कर है तीनों सीटों पर। लेकिन माट के विषय में मैं कह सकता हूँ जो चीज़ें पिछले हफ्ते में निकल के आई हैं, वोटिंग के समय तक हमको ऐसा लग रहा था कि शायद हम पिछड़ रहे हैं, लेकिन जो पिछले हफ्ते में आपके द्वारा भी विभिन्न इंटरव्यू लिए गए, आपने मुन्ना भैया का इंटरव्यू लिया, आपने जगदीश नौवार जी का इंटरव्यू लिया, आपने योगेश नौवार जी का इंटरव्यू लिया, उनकी बातों के सार में ये निकल के आया कि उन्होंने तीनों व्यक्तियों ने ये माना है कि हमारी टक्कर राजेश चौधरी से है, भाजपा से है, और बहुत महीन अंतर तीनों के टक्कर में है। तो जब दो हमारे विरोधी ये कह रहे हैं कि हमारी टक्कर भारतीय जनता पार्टी से है, तो उस कैलकुलेशन, उस अनुभव, और क्योंकि वो सभी लोग अनुभवी हैं, उस आधार पर मैं कह सकता हूं कि हम जीत रहे हैं।
मार्च से आप जीत रहे हैं, कितनी जीत मान रहे हैं मार्च?
जी हाँ। और जो उन लोगों ने स्वीकार किया है कि अब की बार पहली बार नौवारी और नरवारी में जाट समाज का हमको 25% वोट मिला है, तो मैं जब वो लोग स्वीकार कर रहे हैं कि 25% वोट मिला है, तो मैं मानता हूं कि 35% जाट समाज का हमें वोट मिला है, उस आधार पर हम जीत रहे हैं।
अब टक्कर में कौन मान, किसको मान रहे हैं मार्च में सेकंड पोजीशन पर और थर्ड पर?
मैं समझता हूं कि शायद श्याम सुंदर शर्मा रहेंगे।
सेकंड पोजीशन पर।
जी हाँ।
अच्छा, ये तो आपका मार्ट का कैलकुलेशन है। बलदेव पे क्या स्थिति है आपकी, क्या कैलकुलेशन है?
बलदेव की जानकारी मुझे नहीं है गोविंद जी, ज़्यादा मैं बताऊं आपको, लेकिन ऐसा सुन रहे हैं कि पहले हम पिछड़ रहे थे, लेकिन वोटिंग आते आते हमारी स्थिति में सुधार हुआ है। और जैसा कि ट्रेंड चलता है, बलदेव और माठ का जो वोटर है, 1 लाख से ऊपर दोनों विधानसभाओं, 1-1 लाख से दोनों विधानसभाओं में जाट समाज का वोट है। यदि जाट हमें माठ में बड़ी संख्या में मिला है 35%, तो उसका इम्पैक्ट निश्चित रूप से बलदेव में भी पड़ा होगा, क्योंकि नाते रिश्तेदारियां होती हैं।
छाता में आपका क्या है?
छाता में हम इतिहास बनाने जा रहे हैं ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि अभी तक का वहाँ का ट्रेंड एक एक बार का रहा है, एक बार तेजपाल सिंह और एक बार लक्ष्मीनारायण चौधरी। लेकिन इस बार क्योंकि महिलाओं वाला फैक्टर, जैसा कि मैंने विश्लेषण किया है और सभी लोग महसूस करते हैं कि महिलाओं वाला फैक्टर चलता है, तो निश्चित रूप से हम छाता को भी जीत पाएंगे।
छाता को जीत पाएंगे। ओवरऑल कितनी सीट आप मान रहे हैं जनपद में, पांचों में?
जनपद में राजनीतिक रूप से मैं दो मथुरा विधानसभा, मथुरा महानगर की तो श्योर हूँ। उसके अलावा अगर मेरा जैसा आकलन है वो सही बैठा तो हम पांचों सीटें भी जीत सकते हैं।
जीत सकते हैं, जीत नहीं रहे,
हाँ, जीत सकते हैं। बाकी नहीं, अब एडजस्ट तो मेरा वहाँ का कैलकुलेशन नहीं है आपको बताऊँ, लेकिन महिला वोटर का जो फैक्टर है, महिलाओं ने जिस प्रकार से वोट किया है पूरे प्रदेश में, उस हिसाब से मैं मानता हूँ कि हम तीनों सीटों को उनको निकाल सकते हैं।
निकाल सकते हैं।
हाँ जी जी,
तो मतलब ये है कि आप श्योर कितनी सीटों पर?
श्योर तो मैंने जो कैलकुलेशन अपनी महानगर की दोनों सीटों का किया है उसमें श्योर हूँ।
दो में श्योर है, बाकी पे आपकी टक्कर है,
नहीं, ये नहीं कह रहा हूँ मैं, उनका मैंने कैलकुलेशन नहीं किया है, लेकिन महिला फैक्टर होने के नाते महिलाओं ने जो वोट दिया है उस नाते मैं मान सकता हूँ कि तीनों सीटों को उनको भी हम जीत सकते हैं।
जीत सकते हैं।
हाँ, जीत सकते हैं।
अच्छा ठीक है, उत्तर प्रदेश में कितनी सीट आप मान रहे हैं इस बार?
उत्तर प्रदेश में देखिए हम कम से कम 250 सीटें और उससे ऊपर कितनी सीटें हमारी निकल जाती है ये निर्भर करेगा कि महिलाओं ने किस तादाद में हमें वोट दिया है।
कम से कम 250 पार है आप।
कम से कम 250 और ऊपर तक हम 350 तक जा सकते हैं।
देखिए, धन्यवाद। इस तरह से हमने चुनाव का दौर चल रहा है और ये चुनावी विश्लेषण अक्सर राजनेताओं के चुनाव के दौरान लिए जाते हैं। उसी क्रम में हमने जिला महानगर अध्यक्ष भाजपा विनोद अग्रवाल जी से बात की और उनका ये विश्लेषण भी जाना कि आखिर पांचवें चरण का चुनाव हो रहा है, मतदान हो रहा है, मथुरा पहले चरण में हुआ है, तो मथुरा पर भी हमने उनसे चर्चा की कि आखिर उनका गणित क्या कह रहा है। उन्होंने पांचों सीटों की बात कही है, लेकिन जो कॉन्फिडेंटली उन्होंने कहा है कि शहर और गोवर्धन यानी कि 2 सीट पर वो पूरी तरह से कंफर्म है, बाकी 3 सीटों पर भी वो कह रहे हैं कि हम जीत सकते हैं। उत्तर प्रदेश में कम से कम वो 250 की बात कर रहे हैं कि कम से कम 250 आएंगी, बाकी 300 से ऊपर सीटें आने का भी दावा वो कर रहे हैं। ये आने वाला वक्त बता पाएगा। बहरहाल सब प्रत्याशी राजनेता अपनी अपनी पार्टी अपने अपने प्रत्याशी की जीत का दावा कर रहे हैं। 10 मार्च को ही पता चल पाएगा कि आखिर जीत किसकी होती है और सरकार किसकी बनती है। न्यूज़ पर्सन गोपाल जग्गा के साथ गोविंद भारद्वाज।
मथुरा विधानसभा में लगभग हमको 1,20,000 वोट प्राप्त हो गए। वास्तव में ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि महिलाएं साइलेंट वोटर होती हैं। एक कम से कम 25% वोट मुस्लिम महिलाओं ने भी भारतीय जनता पार्टी को दिया है। और 5 साल में मैं समझता हूँ कि शायद एक आध बार जनरेटर चलाओ तो चलाओ, बाकी जनरेटर चला नहीं। लेकिन वास्तव में जब 55,000 वोटों का डिफरेंस रहेगा, 60,000 वोटों का डिफरेंस रहेगा, तो मैं समझता हूँ कि कंडीशन में तो नहीं है। राजनीतिक रूप से अभी हम उस गठबंधन के जो प्रत्याशी प्रीतम सिंह हैं थे, उनको अभी और बढ़ना काम करना चाहिए।